नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Sixteen of July 2024 Tuesday का दिन। कल मार्केट में छुट्टी है, लेकिन आज के दिन दोस्तों मार्केट में वही हुआ जिसके बारे में हम लोगों ने निफ्टी वीकली व्यू में डिस्कस किया था कि जिन भी stocks के रिजल्ट्स अच्छे आएंगे, जिन भी stocks के परफॉर्मेंस ऑलरेडी अच्छे खासे रनअप हो चुके हैं, वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग की अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है। फिर चाहे वो आयरेडा हो, फिर चाहे वो केल्टॉन टेक हो। इनफैक्ट निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक में भी हमको सिमिलर कार्रवाई दिखाई पड़ रही है। मार्केट अपने लेवल्स के ऊपर तो जाती है, बट अपने क्रूशियल लेवल के ऊपर रेजिस्टेंस फेस करके अल्टीमेटली डे लो के आसपास क्लोज हो रही है। इनफैक्ट आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें तो Coal India was 3% up, BPCL was two, two and half percent up. इसके अलावा Hindustan Unilever was two and half percent up. आपको ये सरप्राइज नहीं होना चाहिए कि हिंदुस्तान यूनिलीवर क्यों ऊपर था। कोल इंडिया, बीपीसीएल तो पीएसयू stocks हैं, इनके ऊपर जाने के पीछे का कोई रीज़न और लॉजिक नहीं होता है। Tata Consumers, Bharti Airtel were the other top gainers. Top losers के बारे में बात करें, Shriram Finance was two and half percent down, Doctor Reddy's was 2% down, Kotak Mahindra Bank, UltraTech Cement, NTPC were the other top losers. अब दोस्तों मार्केट में अगर आउट परफॉर्मिंग stocks के बारे में बात करें तो जो स्टॉक लीड कर रहा है वो है ओएनजीसी। मेरे हिसाब से दोस्तों अब चूंकि ये स्टॉक भी लास्ट हफ्ते भर में 10% से ज़्यादा ऊपर निकल चुका है और हम लोग ने जिस लेवल के बारे में डिस्कशन किया था वो लेवल ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन अपसाइड की पॉसिबिलिटी ओएनजीसी में स्ट्रेंथ अभी भी दिखाई पड़ रही है। SBI Life, BPCL, Britannia, Maruti ये वो stocks हैं जो कि लास्ट एक हफ्ते में अच्छा खासा परफॉर्म कर चुके हैं। मैं आपको एक होमवर्क देना चाहता हूँ। I want you to study the chart of BPCL, क्योंकि बीपीसीएल का चार्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग दिखाई पड़ रहा है। So this is my homework to you, please do study this chart and do let me know your observations in the comments. बात करें अंडर परफॉर्मिंग stocks के बारे में तो लास्ट एक हफ्ते में जहां पर सबसे ज़्यादा धुलाई हुई है, लीड कर रहा है एमएनएम। एमएनएम वैसे इससे ज़्यादा गिर चुका है, लास्ट एक हफ्ते में सिर्फ तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट दिखाई पड़ रहा है, लेकिन गिर काफ़ी चुका है। Tata Steel, Kotak Mahindra Bank, Reliance, HDFC Bank are the other top under performers. ये वो सारे के सारे stocks हैं जो कि ऑलरेडी अच्छा खासा गिर चुके हैं, लेकिन मार्केट लास्ट एक हफ्ते में ज़्यादा रेंज में ही रही है, इसलिए आपको दिखाई पड़ रहा है कि एचडीएफसी बैंक भी, आ, 1% के आसपास डाउन है, 1% लास्ट हफ्ते में डाउन है। अगर अपने हाइस से पूछें तो एचडीएफसी बैंक 10% गिर चुका है from its highs. Top delivery percentage वाले stocks के बारे में बात करें जिनमें हैवी एक्यूमुलेशन हो रहा है, उसमें लीड कर रहा है Bajaj Finserv, Divi's Lab, TCS, Bharti Airtel and Apollo Hospital. Interesting चीज़ दोस्तों ये है कि इस समय जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक क्रूशियल लेवल पर खड़े हुए हो, तब भी एफ आई एस की बाइंग चालू है। 1271 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की बाइंग हुई है एफ आई एस के द्वारा। डी आई एस की तरफ से सेलिंग है 529 करोड़ की। तो एफ आई एस इस समय जब मार्केट ऑल टाइम हाई पर चल रहा है उस समय भी बाइंग ही कर रहे हैं। तो this is something which is very very interesting. लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ दोस्तों ये भी है कि निफ्टी 50 इस समय अपने ऑल टाइम हाई के लेवल्स पे तो ट्रेड कर ही रहा है।
यहाँ पर एक फटीग शो कर रहा है। When I say fatigue, when I say lethargy, अगर आप देखें तो इस लेवल्स पर हमको अगर आप देखें तो दिस इज़ 24,500, कोई मोमेंटम दिखाई नहीं पड़ रहा है, बल्कि यहाँ पर बार बार doji कैंडल्स का फॉर्मेशन हो रहा है। Doji कैंडल का फॉर्मेशन मतलब क्या है? Doji कैंडल का फॉर्मेशन का मतलब सिंपल है इनडिफरेंस। और doji कैंडल के बारे में अगर आप ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो मैं चाहता हूँ कि आप ये तीन वीडियोस देख लें। वन जिसको कि मतलब 800 लोगों से ज़्यादा लोगों ने देखा है, 5 लाख लोगों से ज़्यादा लोगों ने देखा है, इसको तो आ, करीब करीब 20-21 लाख लोगों ने देखा है। So I want you to study these three videos, they are going to be of extremely extremely big help to you. इससे आपको पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और आप ये भी डिसाइड कर पाएंगे कि निफ्टी फिफ्टी में आगे क्या होने वाला है। वहीं स्टॉक स्पेसिफिक चार्ट्स के बारे में बातचीत करें, कुछ स्टॉक स्पेसिफिक चार्ट्स को स्टडी करें तो सबसे पहला स्टॉक जिसको कि हम लोग स्टडी कर सकते हैं वो है आईटीसी। अब आईटीसी के स्टॉक को अगर हम लोग डिस्कस करें तो आज के दिन न्यूज़ ये आई है कि बीसीसीआई जो कि इंडिया का सबसे बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइजर है, अब मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि बीसीसीआई इंडिया के सारे के सारे क्रिकेट इवेंट्स को तो you know run करता ही करता है, को रेगुलेट भी करता है। सो ऐसे में दोस्तों बीसीसीआई ने आज के दिन ये डायरेक्शन दिया है कि आज से BCCI is going to stop promoting all tobacco and pan masala billboards in cricket stadium. वैसे आईटीसी के तो ज़्यादा बिलबोर्ड्स और वैसे भी लगते नहीं हैं, लेकिन ये एक न्यूज़ है जो कि आपको पता होना चाहिए। और स्टॉक लाइक आईटीसी पे एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ना चाहिए, पड़ा बड़ा कुछ नहीं है। इनफैक्ट आईटीसी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। आईटीसी के अगर आप इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें so this is the trend line which I want you to draw. आप इस ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करें तो स्टॉक जो अपना क्रूशियल लेवल है 450 के लेवल्स को ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है। स्टॉक बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है और नेक्स्ट लेवल इज 480 एंड 500। मेरे हिसाब से आईटीसी के लिए ये दोनों लेवल्स टच करना कोई बड़ी चीज़ नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक दोस्तों जो कि बड़ा ही इंटरेस्टिंग दिखाई पड़ रहा है और न्यूज़ भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो है टाटा मोटर्स। अब टाटा मोटर्स में न्यूज़ ये आ रही है कि यूपी गवर्नमेंट ने बोला है कि जो अभी तक वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल पे सब्सिडी दे रहे थे, वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल की सब्सिडी एक दो महीने या एक दो साल नहीं, 2027 तक एक्सटेंड कर चुकी है। मतलब यूपी गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिकल व्हीकल पे 2027 तक आ, सब्सिडी देगा। तो इसमें जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल के प्राइमरी प्लेयर्स हैं इंडिया में, उसमें लीडिंग प्लेयर है टाटा मोटर्स, और उसके बाद कुछ हद तक आप एम एंड एम भी बोल सकते हैं, बट जो सबसे बड़ा प्लेयर है, लीडिंग प्लेयर है इलेक्ट्रिकल व्हीकल का, वो है टाटा मोटर्स। मेरे हिसाब से ये एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। और टाटा मोटर्स आ, सिर्फ यूपी में ही नहीं बल्कि ऑल ओवर इंडिया इलेक्ट्रिकल व्हीकल में नंबर वन है। और इस तरह के जब ऑर्डर्स आते हैं, अगर यूपी गवर्नमेंट ने ऐसा बोला है कि वो ईवी की सब्सिडी को एक्सटेंड कर रहे हैं, तो बाकी सारी आ, बाकी सारे स्टेट्स में भी सिमिलर काइंड ऑफ डायरेक्शंस आपको आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। और very very positive news for Tata Motors share holders. अगर आप मुझसे स्टॉक के बारे में बात करें तो स्टॉक के ऑलरेडी जो मेरे टारगेट्स थे वन थाउजेंड लेवल, वो ऑलरेडी मार्च मार्च में ही अचीव हो गए थे। उसके बाद से दोस्तों मैंने स्टॉक में बिल्कुल भी कोई भी स्टॉक को छुआ ही नहीं है। जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों स्टॉक में अपना जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है वो है वन थाउजेंड फिफ्टी के आसपास। This is that level I am talking about. ये लेवल अगर टूटता है उसके बाद टाटा मोटर्स को डेफिनेटली स्टडी किया जा सकता है। फिलहाल अभी जहाँ तक मेरा मानना है कि दोस्तों 1050 के आसपास जब तक स्टॉक इसको ब्रेकआउट नहीं कर देता, थोड़ा सा केयरफुल रहने की ज़रूरत है। ओवरऑल न्यूज़ बड़ी पॉजिटिव है। एक और स्टॉक दोस्तों जिसमें कि आपकी नज़रें होनी चाहिए, स्टॉक का नाम है त्रिवेणी इंजीनियरिंग। अब दोस्तों कई सारे लोग कहेंगे सर हमको आयरेडा के बारे में बता दो, कैल्टॉन टेक के बारे में बता दो, जिस जिसमें कि आज के दिन गिरावट हुई है, लोअर सर्किट लगे हैं, उनको भी स्टडी करेंगे। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है दोस्तों जो कि आपको पता होना चाहिए अगर आप stock market पार्टिसिपेंट हैं तो। अब त्रिवेणी इंजीनियरिंग में ये न्यूज़ आ रही है कि कंपनी ने दो विस्की के प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं, मत्स्य नाम है और एक नाम है क्राफ्टर्स स्टैम्प। अब ये Indian made foreign liquor business में ऑलरेडी उतर चुकी कंपनी, वैसे भी कंपनी ने कमर्शियल ऑपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं और दो इसकी प्रोडक्ट लॉन्च कर दिए जो कि मैंने बताया मत्स्य और क्राफ्ट्स क्राफ्टर्स स्टैम्प। अब भाई मैंने को टेस्ट तो नहीं किया है, बट या of course you should be aware कि ये दो ब्रांड्स लॉन्च हुए हैं, और ना ही मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप इनको टेस्ट करें। बट ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें स्टॉक के बारे में तो स्टॉक का जो ट्रेंड है काफ़ी पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। स्टॉक का जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था 400 420 लेवल, इसको भी स्टॉक ब्रेकआउट कर चुका है। वैसे भी त्रिवेणी इंजीनियरिंग किसी समय पर शुगर और एथेनॉल वाली कंपनी थी, तो शुगर के बिजनेस से ग्रेजुएट करके एथेनॉल पे आए, एथेनॉल के बिजनेस से भी ग्रेजुएट करके अभी ये कमर्शियल मैन्युफैक्चरिंग लेकर के स्टार्ट कर चुके हैं। तो एक नया वर्टिकल कंपनी ने स्टार्ट कर दिया। ओवरऑल स्टॉक काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। मेरे हिसाब से स्टॉक में नए आयाम आते हुए दिखाई पड़ेंगे। This is this stock is also looking very very high potential business in times to come. अब कुछ स्टॉक ऐसे होते हैं दोस्तों जिनके रिजल्ट्स तो अच्छे आते हैं लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक गिरते हैं। उसके पीछे का रीज़न ये है कि स्टॉक में ऑलरेडी वो चीज़, वो गुडनेस, वो गुड रिजल्ट्स फैक्टर इन हो चुके हैं। Why don't you guys understand? I have been telling you, discussing this with you constantly for for ages. अब दोस्तों stock like Birla Money, results अच्छे एक्सपेक्टेड थे, तभी तो स्टॉक दोस्तों 2024 2023 के एंड में ट्रेड कर रहा था सत्तर अस्सी रुपए के प्राइस पे। सत्तर अस्सी रुपए का शेयर ऑलरेडी एक सौ सत्तर पे चला गया, मतलब हंड्रेड परसेंट के रिटर्न स्टॉक अगर दे चुका है छः महीने में, आपको क्या लगता है स्टॉक में ये सारी गुडनेस फैक्टर इन हो गई कि नहीं हो गई? अब दोस्तों आज के दिन प्रॉफिट्स के बारे में बात करें, कंपनी ने प्रॉफिट्स पोस्ट किए हैं sixty one sixteen point four crore के, जो कि पहले मतलब अगर आप मुझसे पूछें तो सिर्फ 9.4 करोड़ के प्रॉफिट्स थे। सो 9.4 करोड़ से कंपनी के प्रॉफिट्स में एक जंप दिखाई पड़ रहा है 16.4 करोड़ का। रेवेन्यू के बारे में बात करें तो जहां पहले कंपनी के रेवेन्यू थे 78.5 करोड़ के, जो कि बढ़ करके अभी रेवेन्यू हो गए 120 करोड़ के, बहुत ही सॉलिड जंप है। लेकिन अगर आप देखो तो कंपनी के प्रॉफिट्स में जंप है तो कंपनी का स्टॉक प्राइस भी तो जंप कर गया है। यही रीज़न दोस्तों स्टॉक में आज के दिन आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही थी। सिमिलरली एक और स्टॉक मैं आपको दिखाता हूँ, बजाज ऑटो। बजाज ऑटो के आज के दिन नतीजे आए थे, आप बजाज ऑटो को भी देखिए। बजाज ऑटो का आप कहेंगे कि सर इसके रिजल्ट तो बड़े अच्छे आए थे स्टॉक में, फिर ये हालत क्यों हो रही है, स्टॉक ये गिर विर क्यों रहा है? अब दोस्तों आप खुद ढांचा देखिए शेयर का, ये अब अब आप खुद देखो, आ, वो नहीं वो पुनीत राजकुमार कहता है ना, तुम खुद देखो ना, फैसला तुम करो। अब फैसला तुम करो कि यहाँ पर 2024 आ, में स्टार्टिंग में स्टॉक ट्रेड करता छः हज़ार पे, अब फैसला तुम करो कि ये दस हज़ार पे स्टॉक पहुँच गया है छः महीने में।
ऑलरेडी सिक्स थाउजेंड से ten thousand is almost six four twenty, मतलब six six thirty six, sixty percent का रिटर्न्स ऑलरेडी स्टॉक दे चुका है यहाँ से। अब रिजल्ट्स कैसे हैं, रिजल्ट्स भी दिखा देते हैं। रेवेन्यू के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, तो रेवेन्यू जो मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था 11,807 करोड़, मैं मार्केट की एक्सपेक्टेशन के हिसाब से डिस्कशन कर रहा हूँ। तो मार्केट की एक्सपेक्टेशन से जो रेवेन्यू आया हुआ है 11928 करोड़, ठीक है। तो मार्केट की एक्सपेक्टेशन से करीब करीब अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट इन सिंक है। वहीं पर अगर हम लोग बात करें कंपनी के ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट की, तो ईयर ऑन ईयर में पिछले साल के कंपैरिजन में जो रेवेन्यू है वो 15.7% जंप किया है। वहीं पर प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में स्टॉक में 19.4% का जंप है प्रॉफिट्स में। मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था कि 1979 करोड़ के प्रॉफिट्स होंगे, प्रॉफिट्स आए हैं 1988 करोड़। तो मार्केट की एक्सपेक्टेशन से बिल्कुल सेम, पिछले साल के कंपैरिजन में 20% ऊपर। अरे भाई सिंपल सी चीज़ है, पिछले साल के कंपैरिजन में 20% ऊपर है, लेकिन यहाँ तो स्टॉक 60% ऊपर है छः महीने में। पिछले साल के कंपैरिजन में बात करें तो स्टॉक डबल से ज़्यादा भाग गया। तो यहाँ पर दोस्तों मार्केट में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है। मैं आपसे I have been telling you time and again कि मार्केट में दोस्तों हम लोग क्यों आए हुए हैं, हम लोग मार्केट में इसलिए हैं, अपना टाइम एनर्जी इन्वेस्ट किस लिए करते हैं, ताकि we are able to make money. Ultimately we are not here to marry any company और marry any stock, we are here to make money. और अगर आप किसी स्टॉक में अच्छे प्रॉफिट्स में हैं तो प्रॉफिट को लॉक करना आपको आना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। और उसके लिए दोस्तों हम लोग वेबिनार कर रहे हैं और एक वेबिनार संडे को भी कर रहे हैं डायमंड प्लस एनुअल मेंबर्स के लिए। और होपफुली कल के दिन भी हम लोग का चार्ट एनालिसिस का वेबिनार है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं so you can contact us on our WhatsApp nine seven zero seven five three one nine seven nine. काफ़ी सारे लोग हम लोग से जुड़ते हैं, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि सर आपके जो ट्रेड्स हैं वो बड़े सॉलिड होते हैं। सो दोस्तों ट्रेड के पीछे का रीज़न क्या है, क्या लॉजिक है, ये भी हम सिखाते हैं, ये भी हम समझाते हैं। तो हमारा जो वे ऑफ टीचिंग है that is more associated with on job training. So that is the precise reason why we are excelling. Notwithstanding दोस्तों एक लास्ट चार्ट और देख लेते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा था कि आइरेडा में क्या कर सकते हैं, आइरेडा में क्या करें, छः परसेंट गिरावट हुई है, क्या बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों बाय कर सकते हैं, नहीं बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, इसके बारे में तो मैं वैसे भी आपसे नहीं कहता हूँ कि किसी भी स्टॉक में बाय करना है सेल करने का डिसीजन आपका है। स्टॉक में दोस्तों जिस दिन 200 के लेवल्स ब्रीच हुए थे, वैसे मैं बोल सकता था जिस दिन 220 के लेवल ब्रेकआउट होंगे उस दिन अच्छा मूवमेंट दिखाई पड़ेगा, लेकिन मैंने आपको प्रिसाइजली क्या बताया था, 200 के लेवल, टेलीग्राम चैनल पर अपडेट भी किया था। और 200 के लेवल से दोस्तों जो टारगेट हमने दिया था दैट वाज 280, स्टॉक ने 280 नहीं बल्कि 300 के लेवल्स को भी क्रॉस किया है। लेकिन मेरे टारगेट्स ऑलरेडी अचीव हो चुके हैं। अगर आप मुझसे पूछें यहाँ पर क्या एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए, सो अगर आप इसके चार्ट को थोड़ा डिटेल में स्टडी करें तो आपको दिखाई पड़ रहा है एक छोटा सा support is visible somewhere close to 245 to 250। तो यहाँ तक तो स्टॉक सीधे सीधे गिरता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इनफैक्ट मेरे हिसाब से आपको थोड़ा सा ऑब्जर्व करना चाहिए स्टॉक को 245 250 के जोन में। अगर स्टॉक में एक्यूमुलेशन आ जाता है, मतलब रिवर्सल आ जाता है, तब तो अच्छी बात है, नहीं आता तो स्टॉक सीधे सीधे 200 से 220 के जोन में आता हुआ दिखाई पड़ेगा। And that would be time when I will be interested, at least at this price in time, at this point in time मैं बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ।
मैं इंटरेस्टेड हूँ 220 के आसपास। रीज़न लॉजिक मैंने आपको बता दिया है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए, do not forget to smash the like button and do share with your friends. If you want to associate with us, links are in description, make use of them. Thank you so very much, bye bye for now.